कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा दो दिन बाद बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम में होने वाली सभा की तैयारियों का जायजा लेने के लिए Udaipur के रास्ते रवाना हुए। डोटासरा जयपुर से रेल मार्ग से आज सुबह Udaipur पहुंचे। रेलवे स्टेशन पर कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। इसके बाद कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष डोटासरा सर्किट हाउस में मीडिया से मुखातिब हुए। उन्होंने कहा कि मानगढ़ धाम में भीड़ जुटाने जैसी कोई चुनौती नहीं है। वहां ऊपर पाँच छह किलोमीटर चढ़ाई और सड़कें काफी सकरी है। ऐसे में वो व्यवस्थाएं की जा रही है। मानगढ़ धाम की आस्था के साथ ही राहुल गांधी के आने पर लोगों में उत्साह है। डोटासरा ने राहुल गांधी को कोर्ट से राहत मिलने पर कहा कि ये BJP का षड्यंत्र था। लोग अब ये सब जान चुके हैं। इसका फायदा भी आगामी दिनों में कांग्रेस को जरूर मिलेगा। BJP नेताओं द्वारा उन पर लगातार हमलावर होने के सवाल पर डोटासरा ने कहा कि BJP संघ के लोग उनका काम कर रहे हैं, ऐसे में उन्हें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। आपको बता दें कि दो दिन बाद बांसवाड़ा के मानगढ़ धाम में राहुल गांधी राजस्थान में चुनावी शंखनाद करेंगे। जनसभा के जरिए मेवाड़ वागड़ समेत तीस से ज्यादा आदिवासी वर्ग की सीटों को साधने की कोशिश होगी। डोटासरा आज डूंगरपुर में कांग्रेस जिला अध्यक्ष के शपथ ग्रहण कार्यक्रम में शामिल होने के बाद सभा स्थल की तैयारियों का जायजा लेने मानगढ़ धाम पहुंचेंगे।
हम सब लोग आदिवासी भाइयों की और हमारी सबकी भावनाओं से हम अवगत कराएंगे कि मानगढ़ धाम को, जो आदिवासियों का बहुत ही पवित्र स्थल है, जि, जिसमें उनकी आस्था है, उसके ऊपर कोई न कोई ऐसा काम करें जिससे उनके आदिवासी, देखिए वो जो पहाड़ी के ऊपर है, तो ये बात तो ठीक है कि समय लगता है, सड़क सकड़ी है, लोग बाग काफ़ी समय से ऊपर जा पाएंगे, तो लोगों के आने में चिंता नहीं थी। लोगों को उस रास्ते से इतनी इतने लोग आएंगे कि वहाँ पर लाइनें लगेंगी और चार चार पाँच पाँच छः छः घंटे तक, किलोमीटरों तक लाइनें लगेंगी, तो उनकी व्यवस्था कैसे हो, ऊपर जल्दी कैसे पहुँचे, इस बात की चिंता थी, नहीं कि लोग आने की कोई चिंता। लोग तो स्वतः मानगढ़ धाम पे आएंगे और गांधी परिवार का, राहुल गांधी जी हों चाहे सोनिया गांधी जी हों, और कांग्रेस का आदिवासियों के साथ गहरा हमेशा से लगाव रहा है और आदिवासियों के लिए जो यू पी ए सरकार या कांग्रेस की सरकारों ने किया है, वैसा भारतीय जनता पार्टी की नौ साल की सरकार में कभी कुछ भी नहीं किया गया।
जिस तरह राहुल।